Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है what kind of emotional attachment you have with your spouse. तो आपका किस तरीके का EMOTIONAL ATTACHMENT रहेगा अपने पति या पत्नी के साथ। तो ये जो है एक PICKACARD READING है। यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडिक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडिक साइन से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका जोडिक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं किस तरीके का EMOTIONAL ATTACHMENT रहेगा आप दोनों के बीच में। कार्ड आ रहा है seven of wands, Aries Leo sagittarius की नजर। नेक्स्ट आ रहा है three of cups, okay. Next आ रहा है मैजिशियन, हैवी मर्करी है। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कॉइन्स, अभी मैं आपको जोडिक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स, अच्छे कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं टेन ऑफ पेंटिकल्स। नेक्स्ट आ रहा है four of wands, double confirmation है फोर ऑफ वॉन्ड्स की यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है queen of cups, receptivity. Next आ रहा है एग्जिस्टेंस, हैवी मर्करी है, मैजिशियन का कार्ड है। और नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स, ओके। तो यहाँ पर जो जोडियक साइन है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर टॉरस एनर्जी है, Leo, sagittarius, Aries और Cancer, Pisces एनर्जी है। और यहाँ पे मैंने आपको टॉरस और Capricorn बोल ही दिया था, ठीक है। तो ये जो है जोडिक साइन जो है वो प्रोमिनेंट होंगे। यहाँ पर आपका EMOTIONAL ATTACHMENT जो है एक दूसरे के साथ कुछ समय के बाद बढ़ेगा, एक फ्रेंडशिप की बॉन्डिंग क्रिएट करने के बाद बढ़ेगा। ये ये कह सकते हैं आप लोग एक दूसरे को पसंद करने लग जाओगे तब बढ़ेगा। यहाँ पे पहला कार्ड सेवन ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है। Seven of wands guarding energy है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना, गार्ड करना। तो हो सकता है आप थोड़े इंट्रोवर्ट हो या फिर आपने अपनी लाइफ में, आप या आपके हस्बैंड या वाइफ जो भी उनका जेंडर हो, अपने जेंडर से रेजोनेट करना, आपको ऐसा लगेगा कि आपकी जो रियल साइड है वो आप लोगों को नहीं दिखाते हो। कुछ हद तक हो सकती है आप थोड़े से मिस्टीरियस हो सकते हैं। ये इस वजह से है कि आपको ऐसा लगता है कि जो ज़रूरी है लोग वो लाइफ में जो है वो मेरे को रियल तरीके से जैसा मैं हूँ, जैसी मैं हूँ, जो भी आपका जेंडर हो, आपको रॉ तरीके से जिस तरीके के आप हो एज इट इज एक्सेप्ट करेंगे। और हर इंसान जो है वो सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं करता है। तो इस वजह से जो है आप अपने आप को थोड़ा प्रोटेक्शन में रखते हो, या आपका नेचर ऐसा रहा है, या आप सिंगल चाइल्ड हो सकते हैं, हालाँकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा।
आपको अपने चिंता है, आप अपने आप को प्रोटेक्ट रखना चाहते हो। आप किसी से ये नहीं कि कोई जो इंसान है वो आपको हर्ट करे और आप जो है किसी के आ, सामने जो है बहुत ही ज़्यादा वीक पड़ जाओ। नहीं, आपका ये नेचर है, ये आपका एक मेंटल एबिलिटी है, आपका तरीका है कि आप जो है अपने आप को प्रोटेक्टेड रखना पसंद करते हो, चाहे जो भी आपका जेंडर हो। नेक्स्ट आ रहा है three of cups. Three of cups जो है इमोशनल फुलफिलमेंट या कह सकते हैं एक एंजॉयमेंट सेलिब्रेशन वाली एनर्जी है। तो जैसे मैंने कहा कि आप दोनों की फ्रेंडशिप जो है वो जो है शुरू हो जाएगी, चाहे आपकी अरेंज marriage हो चाहे आपकी लव marriage हो, लेकिन शुरुआत में जो बातचीत आप दोनों के बीच में होगी वो एक फ्रेंड तरीके की होगी। आप भी उनसे जो कहना चाहते हो अच्छी तरीके से बिना हेजिटेशन के वो कह पाओ और वो भी जो है आपकी बात से उतने ही सहमत हो, तब जो है आप लोगों में एक खुलापन जो है वो स्टार्ट होगा। यहाँ पे एक सेलिब्रेशन वाली एनर्जी है। हो सकता है आप जो है किसी इवेंट पे, किसी आ, कोई फैमिली फ़ंक्शन हो, कुछ भी ऐसा हो सकता है जहाँ पर जो है आप लोग बातचीत करो और एक बड़ी कैजुअल बातचीत है, इसमें कोई romance या कोई ऐसी चीज़ नहीं है, बड़ी कैजुअल बातचीत है, लेकिन आप दोनों की बातचीत के ज़रिए जो है आप दोनों में जो क्लोजनेस है वो धीरे धीरे बढ़ेगी। तो बड़ा पेशेंस के साथ आप लोग बढ़ रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है मैजिशियन का कार्ड है। मैजिशियन जो है IMOTIONAL ATTACHMENT जो यहाँ पे हम आज reading कर रहे हैं, तो ये पर्सन जो है, जो सामने वाले पर्सन होंगे, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, तो वो जो है आपकी तरफ थोड़ा अट्रैक्शन जो है एक फिजिकल तरीके का अट्रैक्शन, एक IMOTIONAL अट्रैक्शन महसूस करेंगे जैसे ही आपकी कैजुअल बातचीत होगी। आप में कोई ना कोई ऐसी बात करी होगी जो मैच्योरिटी की तरफ दिखाती होगी, या ऐसा लगेगा उनको कि आप लोगों से जो नॉर्मल मतलब आ, कह सकते हैं जो मेजॉरिटी लोग सोचते हैं या जो बोलने का तरीका है उससे थोड़ा अलग हटके आपकी लाइफ है, या आप अपनी लाइफ को अलग तरीके का दिखाना चाहते हो या बनाना चाहते हो। इस वजह से जो है आप दोनों के बीच में एक अट्रैक्शन, म्यूचुअल अट्रैक्शन शुरू होगा। जैसे मैंने पहले भी कहा, आप अपने आप को प्रोटेक्ट करना पसंद करते हो, तो उनको ऐसा लगेगा कि आप ट्रस्ट इश्यूज रखते हो, आप सब पे जो है वो इजीली किसी ने कह दिया कि एक्स वाई जेड, या जैसे फॉर एग्जांपल, सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, हालाँकि ऐसा हो नहीं रहा है, तो आपने आई लव यू कह दिया और दूसरे ने मान लिया बहुत जल्दी से। नहीं, आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि आप जो है वो मेरे लायक हैं भी या नहीं, तो आप ऐसे इंसान हो। और इस वजह से जो है उन्हें एक एडवेंचर नेचर जो है वो मिल रहा है कि किसी इंसान में इतनी ललक भी तो हो कि वो जो है ये कह पाए और उसको प्रूफ कर पाए और उस इंसान को पा पाए। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। तब जो है आप लोगों का IMOTIONAL ATTACHMENT शुरू होगा। तो शुरुआत जो है वो आप लोगों के बीच में म्यूचुअल अट्रैक्शन ही होगी और उसके बाद जो है आप दोनों के अंदर जो है वो IMOTIONAL ATTACHMENT स्टार्ट होगी। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कॉइन्स है। एस ऑफ कॉइन्स जो है न्यू बिगनिंग को दिखाता है, इमोशनल वेलबींग को या इन्वेस्टमेंट को दिखाता है।
रूट चक्र आया है तो डाउन टू अर्थ लोग होंगे, आप भी और वो भी। तो जो आपकी कॉन्वर्जेशन हो रही है, जो बातचीत हो रही है, उससे जो है धीरे धीरे IMOTIONAL ATTACHMENT भी स्टार्ट होगी कि हाँ ये इंसान जो है वो अपनी लाइफ में स्टेबल है, सिक्योर है। ऐसा नहीं है कि कभी कुछ कहेगा कभी कुछ करेगा, ऐसा कुछ हो रहा है, नहीं, जो सच कह रहा है या कह रही है उस पर टिकेगा भी, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी के बाद जो है आपका IMOTIONAL ATTACHMENT हो रहा है और फिर जो है आप लोग इमोशनली एक दूसरे में इन्वेस्ट करने लग जाओगे, क्योंकि पहले ही अट्रैक्शन जो है, जो एक फिजिकल अट्रैक्शन है वो आप दोनों के बीच में हो रही है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स है। फोर ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पे दो बार ही आया, तो फोर ऑफ वॉन्ड्स जो है वो भी जो है एक तरीके का आ, कह सकते हैं कि जैसे एग्जांपल देती हूँ, जैसे कोई फेस्टिवल है या कोई जो ओकेजन होता है, तो ऐसा तो नहीं है कि किसी फ्रेंड की शादी जो है वो बार-बार होएगी, ऐसा तो नहीं होगा ना। वो जो है काफ़ी लंबे समय के बाद होगी या जो है एक यूनिक रेयर ओकेजन हो सकता है, तो आप वहाँ पे भी मिल सकते हो। ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है यहाँ पे, और आप वहाँ पर उनके साथ जाना चाहोगे। जैसे कार्निवल हुआ तो साल भर में एक दफ़े कार्निवल हुआ, किसी भी कंट्री में या किसी भी स्टेट में आप रहते हो तो वहाँ पे कोई ऐसी एग्जीबिशन लगी या कार्निवल हुआ कुछ ऐसा, तो वहाँ पे जो है आप इस पर्सन के साथ जा रहे हो और फिर जो है आप दोनों एक मूवी देख कर आ रहे हो, तो ये जो है एक रेयर ओकेजन है। ये नहीं है कि आप हर हफ्ते ये चीज़ कर रहे हो, तो वहाँ से जो है आप दोनों का एक IMOTIONAL ATTACHMENT जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ पेंटिकल्स। आप लोग बातचीत करते हुए, एक दूसरे से बातचीत करते हुए ये कहोगे कि अब जो है हमें फैमिली बनानी चाहिए, तो इसमें कुछ समय लगेगा, इतनी स्टेजेस में जो है वो कुछ समय लगेगा, हो सकता है पाँच महीने से दस महीने या एक साल भी लगे, लेकिन वो जो स्टेजेस है वो जो है आप लोग टिक मार्क करते जाओगे, आप दोनों ही अपने दिमाग में कि ये इंसान इस चीज़ को टिक मार्क कर रहा है या कर रही है, और फिर जो है आप लोगों का इमोशनल इन्वेस्टमेंट जो है वो यहाँ पे हो रहा है। टेन ऑफ पेंटिकल्स है, सॉलिड फाउंडेशन है, आप उनके लिए वर्ल्ड हो जाओगे, वो आपके लिए वर्ल्ड हो जाएँगे। तो पूरी जो आपकी ज़िंदगी है काफ़ी ज़्यादा जो है वो उनके इर्द गिर्द घूमेगी और आपकी भी जो है ज़िंदगी उनके इर्द गिर्द घूमेगी। तो यहाँ पे IMOTIONAL ATTACHMENT बहुत क्विकली होगा, लेकिन शुरुआत जो है वो फिजिकल अट्रैक्शन से ही हो रही है। नेक्स्ट आ रहा फोर ऑफ वॉन्ड्स है, वही चीज़ है। फिर जो है आप लोग जब एक दूसरे को ये कन्फेस कर लोगे कि अब जो है हमें फैमिली बनानी चाहिए या हम लोग इस स्थिति में है कि फैमिली बना पाए, क्योंकि यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स जो है वो पैसे को भी दिखाता है, वेल्थ को भी दिखाता है। तो उसके बाद जो है आप लोग शादी कर रहे हो, फोर ऑफ पार्टिसिपेशन आया, फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। जब आपको ये चीज़ें फील होने लगेंगी तो जो है आप लोग एक अच्छी जो लाइफ है, एक मैरिड लाइफ है और एक इंटीमेट लाइफ है, एक इमोशनल फुलफिलमेंट है, वो जो है आप फील कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है रिसेप्टिविटी।
क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है, ये पर्सन आपकी केयर करेंगे, आप उनकी केयर करोगे और डीपली केयर करोगे। कोई दिखावे वाली केयर नहीं है कि चार लोगों को जो है वो दिखाना है कि भाई आ, सामने जो है सोशल मीडिया पे सब कुछ डाले जा रहे हो और केयर नहीं कर रहे हो, नहीं, जेन्युइनली केयर कर रहे हो, एक दूसरे की केयर कर रहे हो। जो यूनिवर्स से blessings आ रही हैं वो उसे रिसीव कर रहे हो और उस चीज़ को रिसीव करके खुशी भी महसूस कर रहे हो। तो दोनों ही एनर्जी यहाँ पर वाइस वर्सा आप लोगों के लिए हो रही है, चाहे आप मेल फीमेल हैं तब भी, और अगर सेम सेक्स पार्टनर में भी बिलीव करते हैं तब भी जो है आपके लिए यही चीज़ आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है एग्जिस्टेंस। आपको ये महसूस होगा कि आप लोग जो है एक्चुअली में इमोशनली अटैच हो चुके हैं, फिजिकली भी जो है अटैच हो चुके होंगे तब तक, और आप लोगों के एग्जिस्टेंस जो है वो एग्जिस्ट करती है। जैसे कि सिर्फ एग्जांपल देती हूँ कि यूनिवर्स ने जो है आप दोनों को एक दूसरे के साथ लाए हैं तो कुछ अच्छा ही है, आपको ये फील होगा, ऐसा नहीं लगेगा कि यार मेरी जो है वो ज़िंदगी ख़राब हो गई है, ऐसा कुछ हो गया, नहीं, आपको बहुत अच्छा और पीसफुल जो है वो महसूस होने वाला है कि यूनिवर्स ने जो है वो आपको एक अच्छा इंसान या अच्छी ब्लेसिंग दी है, एक अच्छा गिफ्ट दिया है, और आप एक दूसरे को एक ट्रॉफी हस्बैंड या वाइफ की तरीके से ही बिलीव फील करवाओगे और करोगे भी। तो एक दूसरे का साथ निभा रहे हो जो कि बहुत ज़रूरी है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे गोइंग विद द फ्लो, जैसे जैसे लाइफ आपको लेकर जा रही है आप वैसे वैसे आगे बढ़ते जाओगे, और एस ऑफ कप्स की एनर्जी है यहाँ पर, तो ओवरवेलमिंग इमोशंस रहेंगे, आपका बहुत ज़्यादा IMOTIONAL ATTACHMENT हो जाएगा, और इस तरीके का IMOTIONAL ATTACHMENT होगा कि आप लोग एक दूसरे को प्रोटेक्ट करने लग जाओगे, हर तरीके से सिक्योरेंस देने चाहोगे। जैसे मैंने कहा कि केयर जो है वो दिखावे के लिए नहीं कर रहे हो, जेन्युइनली केयर कर रहे हो। तो यहाँ पे ये एनर्जी जो है वो आपके लिए आ रही है और इस तरीके का IMOTIONAL ATTACHMENT जो है वो हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कुछ लव कार्ड्स। तो पहला ये आया है और सेकंड ये आया। यहाँ पे फीमेल जो है वो बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करेंगी, पीसफुलनेस महसूस करेंगी, सुकून महसूस करेंगी, और यहाँ पे मैन को भी जो है वो सुकून मिलेगा जो पहले उनकी लाइफ में नहीं था, वो चीज़ जो है वो आप दोनों को मिल रही है। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। If you could do anything, what would it be? The answer dwells in your heart, not in your mind, for the heart is the gateway to the soul. तो जो आपको आंसर चाहिए कि आपके मन में क्या इच्छा है, कि आपको क्या मिले, तो उसका आंसर आपके दिमाग से नहीं आपके दिल से आना चाहिए, और वही आंसर जो है वो आपको खुशी देगा। और नेक्स्ट आ रहा है embrace through each other you find the missing piece. तो जो आपके मन में ऐसा लग रहा है कि एम्प्टीनेस है या खालीपन है, उसको जो है ये इंसान भर देंगे। तो एक दूसरे के प्रति इसी तरीके की एनर्जी रहेगी। तो चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ लव मैसेजेस। तो पहला आ रहा है love the way you are, acceptance हो रही है, एक दूसरे को एक्सेप्ट कर रहे हो जैसे हो वैसे ही। नेक्स्ट आ रहा है life without love is like a tree without blossoms और फ्रूट।
नेक्स्ट आ रहा है I want all of you forever you and me every day. Next आ रहा है आपके लिए not everyone who is single is looking for love, not everyone looking for love is single. तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है you are like an angel that came into my life to heal and nurture me. तो वो ऐसा महसूस करेंगे और आप भी ऐसा ही महसूस करोगे। नेक्स्ट आ रहा है I want to let you in but I am scared now. तो शुरुआत में जो है आपको ऐसा लगेगा, खासकर ये आपकी एनर्जी है, जैसे मैंने कहा था कि प्रोटेक्शन जैसे महसूस करोगे कि मैं अपने आप को प्रोटेक्ट करूँ, कोई मुझे जो है नुकसान ना पहुंचाए, लेकिन ये इंसान आपको नुकसान नहीं पहुँचा रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है शाइन, आप दोनों शाइन करोगे एक दूसरे के साथ। नेक्स्ट आ रहा है have faith when you step outside your comfort zone for your higher purpose, universe supports you in every way. जो मैंने कहा था कि यूनिवर्स जो है आपको सपोर्ट कर रहा है, आपको लगेगा कि आपकी एग्जिस्टेंस हो रही है, तो वो ही चीज़ यहाँ पर आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए फ्रेंडशिप romance, तो दोनों ही चीज़ें आप महसूस करोगे। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए क्वालिटी टाइम। नेक्स्ट है the groom always smiles proudly because he is convinced he is accomplished something quite wonderful. और नेक्स्ट आ रहा है get to know each other. तो इस तरीके की एनर्जी जो है वो आप लोग महसूस करोगे, एक दूसरे को डीपली जो है वो पहचानोगे और खुशी जो है वो महसूस कर पाओगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे जो है गिफ्ट और सरप्राइजेस आप एक दूसरे को देने लग जाओगे, आपकी खुशी जो है वो एक उभर कर आएगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सन आया है तो Leo एनर्जी है, सन मून और राइजिंग जो है वो Leo एनर्जी में हो सकता है या नॉर्थ नोड भी हो सकता है। आप दोनों ही जो है वो जहाँ पे शाइन भी आया था, ब्राइटली जो है वो शाइन करोगे, चमकोगे। नेक्स्ट आ रहा ओम का जो है चार्म आया है, स्पिरिचुअल कनेक्शन है यहाँ पर, आप दोनों को ही फील होगा कि किस लेवल तक जो है आप इमोशनली अटैच हो चुके हो। तो चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग आप दोनों के लिए एक दूसरे को किस तरीके से फील करवाना चाहोगे। तो पहला आ रहा है सुरीली अखियों वाले, वीर मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए ये हसी वादिया, रोजा मूवी का है, ठीक है, बहुत प्यारा गाना है। नेक्स्ट आ रहा है पिया बसंती, बहुत अच्छे गाने आ रहे हैं <laughs> देख लेना, ठीक है। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए क्या है, दिल गलती कर बैठा है, देख लेना कौन सा गाना है, मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली कौन सा गाना है। और नेक्स्ट आ रहा है मैं हूँ ना तेरे साथ, तो साइना मूवी का यही शब्द जो है वो आपको हमेशा कहेंगे कि मैं तेरे साथ हूँ ना, तो चिंता मत कर। ये जो आप अगर वुमेन भी है तो मैन को वो इसी तरीके से कहेंगी। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपका किस तरीके का EMOTIONAL ATTACHMENT रहेगा आपके spouse के साथ। आ रहा है सन, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, Leo एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट, Cancer एनर्जी है।
नेक्स्ट आ रहा है king of wands, okay, Aries Leo sagittarius की एनर्जी। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है queen of coins. Okay, next कुछ कार्ड देख लेते हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून चेंजेस हैं, द फूल Aquarius एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है three of wands experiencing, next आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स और नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स। बहुत प्यारे कार्ड्स आए हैं। तो यहाँ पे पहले मैं आपको जोडियक साइन बता देती हूँ। तो यहाँ पर जो है वो Cancer एनर्जी जो प्रोमिनेंट है वो मैं बताती हूँ। Cancer एनर्जी है, Leo है, sagittarius है, Taurus एनर्जी है, Virgo एनर्जी है, Pisces एनर्जी है, Aries एनर्जी है, Aquarius है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, यहाँ पे दो सिचुएशन बन रही है। अगर आप किसी के साथ रीयूनियन करना चाहते हो, चाहते हो, ठीक है, जो कि ज़्यादातर लोग नहीं चाहते होंगे या हो सकता है चाहते भी हों, जो भी आपकी परिस्थिति हो, तो आपका उनसे रिलेशनशिप बन रहा है, ठीक है। और अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि नहीं यार ये मैंने क्या सुन लिया, एक्स का नाम आ गया, मूड खराब हो गया, तो <laughs> ऐसा नहीं है, आपके लिए वो फिर न्यू पर्सन है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सन का कार्ड आया। सन जो है वो न्यू शुरुआत को भी दिखाता है, न्यू सवेरे को भी दिखाता है, रेडिएंट एनर्जी को भी दिखाता है और ग्रोथ को भी दिखाता है। तो हर तरीके से जो है आप अपनी लाइफ में ग्रोथ क्रिएट करोगे। यहाँ पे EMOTIONAL ATTACHMENT की बात आ रही है, अभी मैं वहाँ तक पहुँचती हूँ, पहले मैं आपको इवेंट्स बता दूँ कि क्या हो रहा है। तो आप जो है समर्स में या स्प्रिंग सीजन में, ठीक है, तो वहाँ पे जो है किसी न्यू इंसान से मिलोगे या ट्रैवल करोगे, कहीं पर जा रहे हो। अब वो काम के जरिए भी हो सकता है, हॉलीडे भी हो सकती है, फैमिली जो है हॉलीडे भी हो सकती है, ये तो डिपेंड करता है, सबकी सिचुएशन अलग-अलग होगी। लेकिन वहाँ पर जो है आप किसी न्यू इंसान से मिल रहे हो और अगर आप रिकंसाइल करना चाहते हो, रीयूनियन चाहते हो, तो वो इंसान भी जो है आपको ट्रैवलिंग करते हुए कहीं ना कहीं मिल जाएँगे, या फिर आप लोग कोई प्लान बना रहे हो और आपके वो जो पास्ट के पर्सन है वो आपको म्यूचुअल फ्रेंड्स के थ्रू मिल जाएँगे। तो दोनों ही सिचुएशन यहाँ पे आ रही है, इसलिए मैंने आपको बताया मिक्स्ड एनर्जी है। अब आप न्यू पर्सन की अगर तरफ से सोचना चाहते हो या देखना चाहते हो तो वो जो है आपको ट्रैवलिंग पर्पस पे मिल सकते हैं, या जैसे आप किसी होटल में या किसी जगह पर जा रहे हो और वहाँ पे न्यू पर्सन है, वहाँ पर जो है आप उनसे बातचीत करोगे, वो भी आपसे बातचीत करेंगे। और ऐसा नहीं है कि आपको कोई रिलेशनशिप बनाना है या ऐसा कुछ हो रहा है, ऐसा नहीं है। लेकिन किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है, आप में और उनमें जो है कुछ जो है एक कह सकते हैं स्पार्क, जैसे होता है ना कि इंस्टेंटली कोई कनेक्शन बनना, वैसी एनर्जी आ जाएगी। आप उनको देखकर मुस्कुराओगे, वो आपको देखकर मुस्कुराएँगे और इसमें कोई नेगेटिव या गंदगी वाली चीज़ नहीं है जो ज़्यादातर लोग सोच लेते हैं, ऐसा नहीं है।
यहाँ पर जो है आप लोगों के मन में इस तरीके की चीज आएगी कि आप उनकी प्रेजेंस में खुशी महसूस कर रहे हो या कुछ लर्न कर रहे हो, कुछ उनकी पर्सनालिटी में कुछ पावरफुलनेस या इस तरीके का एक अट्रैक्शन महसूस होगा आपको भी और उनको भी कि वो जो है आप दोनों एक दूसरे से बातचीत करने स्टार्ट हो जाओगे। तो यहाँ पे अट्रैक्शन है, फिजिकल सेंस में नहीं, एक पर्सनालिटी वाइज जो है अट्रैक्शन है। हो सकता है इंटेलेक्चुअली आप बहुत ज़्यादा मेच्योर हो और वो भी जो है बहुत ज़्यादा मेच्योर है, तो आप लोगों की कॉन्वर्जेशन जो है वो इस तरीके की होने लगे कि आप लोग डीपली जो है एक दूसरे के साथ आने लग जाओगे। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स है। नाइट ऑफ कप्स जो है ये पर्सन आपको तभी जो है वो प्रपोजल या जो है चैटिंग के थ्रू आपको बता देंगे कि आप में वो इंटरेस्टेड है या आई लाइक यू. यहाँ पे आई लव यू नहीं कहा जा रहा, आई लाइक यू, तो वो वाली एनर्जी है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ या मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, इस तरीके की एनर्जी होगी। और नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कॉइन्स है। क्वीन ऑफ कॉइन्स जो है वो आपको इसलिए पसंद कर रहे हैं क्योंकि आप एक स्टेबल, केयरिंग, लविंग, जेंटल तरीके के इंसान दिख रहे हो, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो। और दूसरा जो इंसान है, चाहे जो भी उसका जेंडर हो, वो जो है ऐसा सोच रहा है कि ये प्रैक्टिकल पर्सन है, इसके पास मैं प्रोटेक्शन महसूस कर रहा हूँ। एक जो रफ एंड टफ लुक होता है उसकी तरफ जो है आपका अट्रैक्शन होगा। नेक्स्ट आ रहा है चे, चेंज आ रहा है, व्हील ऑफ फॉर्चून है। तो यहाँ पर जो है वो पर्सन जो अगर मेल हैं तो वो जो है सोचेंगे, आपसे बातचीत करेंगे, जैसे मैंने कहा आई लाइक यू कहेंगे, और उसके बाद जो है आप लोगों की घनिष्ठता बढ़ेगी और धीरे-धीरे जो समय निकलेगा वहाँ पर जो है फिर आप लोग एक जैसे चेंज का कार्ड आया है या व्हील ऑफ फॉर्चून है, तो वो जो डेस्टिनी है, जो आपके कर्मा है या डेस्टिनी है जो है वो आप लोग बनाना चाहोगे। तो एक दूसरे से जो है काफी लंबे समय बात करोगे, ऐसा नहीं है कि उसी हॉलिडे में या उसी जगह पे हो जा रहा है, नहीं, आप जो जैसे नंबर एक्सचेंज कर लिए या जो है जैसे होता है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जो आप बातचीत कर रहे हो या कोई भी सिचुएशन हो सकती है, तो आप लोगों की बातचीत चलेगी लगभग जो है वो छः से सात महीने चलेगी और आप लोग जो है इन्वॉल्व होगे, एक दूसरे के साथ IMOTIONAL ATTACHMENT करोगे और उसके बाद जो है फूल का कार्ड आया, आप लोग शादी करने की सोचोगे, क्योंकि किंग ऑफ वॉन्ड्स है वो भी जो है एक्शन ओरिएंटेशन वाले इंसान है, अपना प्रैक्टिकल डिसीजन लेते हैं और क्वीन ऑफ कॉइन्स भी है, तो दोनों मेच्योर एनर्जी है। ऐसा नहीं है कि आप दोनों में इमेच्योरिटी वाली एनर्जी है या टॉक्सिक एनर्जी है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे IMOTIONAL ATTACHMENT इसी तरीके से होगी। नेक्स्ट आ रहा है द फूल का कार्ड है। फूल जो है Aquarius एनर्जी को, न्यू जो रिस्क है वो आप ले रहे हो अपनी लाइफ में, लीप ऑफ फेथ ले रहे हो। आप इससे पहले शायद कभी किसी के साथ रिलेशनशिप में नहीं रहे हो या कोई सीरियस रिलेशनशिप में नहीं रहे हो, लेकिन धीरे-धीरे जो है आप दोनों एक दूसरे के साथ एक्सपीरियंस करोगे। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है, एक विजन है, एक फ्यूचर की तरफ जाना है, या ये कह सकते हैं कि वो सोचने लग जाएँगे कि फ्यूचर आप लोगों का कैसा होगा या कैसा होना चाहिए। तब जो है आप लोगों का IMOTIONAL ATTACHMENT पहले हो जाएगा और शादी जो है वो बाद में हो रही है। तो इस तरीके की एनर्जी है। क्योंकि सिक्स ऑफ कप्स आया, जैसे मैंने पहले भी कहा कि ये पास्ट पर्सन है, तो अगर आप रीयूनियन चाहते हो तो ऑलरेडी आप एक्सपीरियंसेस कर चुके हो, तो आपको पता है कि आप दोनों में IMOTIONAL ATTACHMENT है। और अगर ये न्यू पर्सन के लिए देख रहे हो तो भी जो है आपको फील होने लगेगा कि आप जो है उनकी तरफ एक झुकाव जो है वो महसूस कर रहे हो और वो भी जो है आपकी तरफ जेन्युइनली केयर कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स है, फ्रेंडलीनेस है। शुरुआत जो है जैसे मैंने कहा इमोशंस जो है वो पहले अटैच होंगे और धीरे धीरे आप उसको एक सही नाम जो है वो देना चाहोगे। तो इस तरीके का आप लोगों का IMOTIONAL ATTACHMENT रहेगा। वो आपकी हमेशा सपोर्ट करेंगे, आपकी मदद करेंगे, आप उनको सब कुछ बताओगे, वो आपको सब कुछ बताएँगे। तो इतना अटैचमेंट आप लोगों के बीच में हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ को जो है वो देखने लग जाओगे, फ्यूचर जो है वो एज्यूम करने लग जाओगे और वो चीज़ जो है वो आपकी ज़िंदगी में रियलिटी बनकर भी आएगी। देखिए ये सब जो है वो ट्रैवलिंग के थ्रू हो रहा है या ट्रैवल करने जा रहे हो या कोई आपके घर ट्रैवल करके आ रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। वहाँ पर जो है आप दोनों की इस तरीके की दोस्ती कह सकते हैं या अ, एक बॉन्डिंग कह सकते हैं, ठीक है। तो उस तरीके की चीज़ें होंगी और फिर जो है आप लोगों का IMOTIONAL ATTACHMENT होगा और लाइफ लॉन्ग के लिए, क्योंकि यहाँ पे ऐसी एनर्जी नहीं लग रही है कि आप लोग जो है किसी टॉक्सिक या गलत तरीके के इंसान के साथ जा रहे हो। हालाँकि आपको जो एक्शंस है वो तो सही लेने ही पड़ेंगे, लेकिन उसके बावजूद जो है आपका IMOTIONAL ATTACHMENT जो है वो इसी तरीके का डीपली फील होने लग जाएगा। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कह रहे हैं। तो पहला आ रहा है ये और नेक्स्ट आ रहा है ये। यहाँ पे आप दोनों के बीच में जो हेजिटेशन है वो धीरे-धीरे डाइल्यूट हो जाएगी, वैनिश हो जाएगी और आप दोनों एक दूसरे की तरफ प्रोटेक्शन भी महसूस करेंगे। शुरुआत में जो, जो फीमेल है वो जो है काफ़ी हेजिटेंट होंगी, लेकिन धीरे-धीरे आप दोनों एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लोगे। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कह रहे हैं। Let there be closeness between you, but always give each other space. Love never claims, it simply allows and gives. तो इस तरीके की एनर्जी आ रही है कि आप लोग जो है एक दूसरे को एक्सेप्ट करोगे, कंट्रोल नहीं कर रहे हो। ये नहीं है कि जो है स्पेस ही नहीं दे रहे हो। तो जैसे मैंने कहा कि छः महीने से लगभग साल भर लग सकता है आप लोगों की बातचीत करते हुए, लेकिन आप लोग जो है वो इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से समझ पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है playfulness. Laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer. तो प्लेफुलनेस आपकी लाइफ में आ रही है, खुशी आ रही है और आप लोग जो है वो बहुत अच्छी तरीके से अपने मन को बहुत ज़्यादा सुकून महसूस करवा पाओगे। तो चलिए देखते हैं कुछ लव मैसेजेस उनकी तरफ से। तो पहला आ रहा है I know it's love. तो उनको जो है इस तरीके की feelings आ जाएँगी, लेकिन जैसे मैंने कहा आप शायद हेजिटेंट हो सकते हैं, तो आप थोड़ा लंबा समय लोगे। ने-, नेक्स्ट आ रहा है my feelings are getting better deeper. Next आ रहा है एक्सप्रेस लव थ्रू गिफ्ट्स। तो कोई गिफ्ट जो है वो आप एक दूसरे को दोगे या कोई, अ, चीज़ें जो है वो एक्सचेंज करोगे। नेक्स्ट आ रहा है हैप्पी marriage, तो हैप्पी marriage क्रिएट कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है पैशनेट एडमायरर, आप दोनों जो है पैशनेट एडमायरर रहोगे एक दूसरे के। नेक्स्ट आ रहा है बी सपोर्टिव, तो सपोर्ट करोगे एक दूसरे को इमोशनली भी हर तरीके से। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए I day dream about you, तो वो जो है सपने देखेंगे आपके, एक तरीके से ख्वाबों में देखेंगे, या जैसे मैंने कहा कि फ्यूचर को वो सोचने लग जाएँगे, इस तरीके की एनर्जी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है your love gives me a million reason to smile every day. Next आ रहा है आपके लिए love is like a friendship caught on fire, express love through gifts. तो यहाँ पे दो दफे आया है एक ही चीज, तो यहाँ पर जो है वो आपको गिफ्ट्स देंगे या आपसे कुछ ऐसा कहेंगे जिससे आपको महसूस हो पाएगा कि आप उनके लिए स्पेशल हो। नेक्स्ट आ रहा है फ्लर्ट। नेक्स्ट आ रहा है one love one heart, let's get together and feel all right. Next आ रहा है चूज love, और एक और देख लेते हैं I need your time and commitment. तो वो जो है आपको ये कहेंगे कि आपको उनका टाइम चाहिए और कमिटमेंट भी चाहिए। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे जो है ट्री ऑफ लाइफ आई है, फैमिली बनाने की इच्छा है और दोनों ही इस तरीके से बातचीत करने लग जाओगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एक जैगुआर आया, शुरुआत में हेजिटेशन और हिडन feelings रहेंगी। नेक्स्ट आ रहा है ड्रैगन फ्लाई है, चेंजेस को एक्सेप्ट कर रहे हो और पॉजिटिव वे में एक्सेप्ट करोगे। तो चलिए देखते हैं कुछ love सॉन्ग उनकी तरफ से आपके लिए। Truly madly deeply savage garden का है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए राजा को रानी से अकेले हम अकेले तुम। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सवार लूं लुटेरे मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए मेरे बिन, मेरे बिना सॉरी क्रुक मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा है सोच लिया राधे श्याम का, और एक और देख लेते हैं I love you Billie Eilish का। तो इस तरीके के गाने या feelings जो है आप दोनों के मन में रहेंगी। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.